जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मंगल ग्रह को स्वभाव से उग्र ग्रह माना जाता है और मंगल जो हैं वो अग्नि तत्व की राशि हैं। बहुत ही क्रोधी ग्रह माना जा, जाता है इनको, लाल ग्रह कहे जाते हैं ये। लेकिन अगर मैं इनके गुण गिनाऊं या ये किन चीजों के कारक ग्रह हैं, तो देखिए ये हमारे जीवन शक्ति के कारक हैं। जो हमारी एनर्जी है ना, शारीरिक ऊर्जा, और जो हमारी सहन शक्ति है, हमारी जो समर्पण करने की भावना है, हमारी जो इच्छा शक्ति है, कार्य को पूरा करने की जो ऊर्जा हमें प्राप्त होती है, वो भी मंगल से ही प्राप्त होती है। मंगल अगर कुंडली में मजबूत है, उसका प्रभाव अधिक है, तो वो व्यक्ति बहुत अधिक साहसी होता है, किसी चीज से नहीं डरता, हमेशा आगे बढ़ने की इच्छा रखता है, चाहे कितनी ही मुश्किलें क्यों ना उसके रास्ते में आ जाएं, लेकिन हमेशा आगे बढ़ता रहता है। और अगर हम इसकी और चीजों के बारे में देखें तो ये रियल एस्टेट, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में अपना बहुत अच्छा एक कारक दिखाते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। अब जो मंगल हैं वो वृषभ राशि में है पिछले वक्त से, पिछले साल 2022 से, लेकिन अब ये जो वृषभ राशि में विराजमान है ये यहीं पर मार्गी होने जा रहे हैं। और मंगल का वृषभ राशि में मार्गी होना कई तरह के बड़े बदलाव लेकर आएगा। तेरह जनवरी को, तेरह जनवरी के दिन मंगल वृषभ राशि में मार्गी हो जाएंगे। अब मार्गी होना यानी कि सीधी चाल चलना शुरू कर देंगे और मंगल का मार्गी होना सफलता देने वाला रहेगा। इस राशि में हम कुंभ राशि के लोगों की बात कर रहे हैं कि कुंभ राशि के लोगों के लिए मंगल का मार्गी होना कैसे लाभ देगा। ये सीधी चाल चलेगा। लगभग ढाई महीने बाद मंगल मार्गी हो रहे हैं। ढाई महीने पहले ये वक्री हुए थे और अब ढाई महीने बाद ये मार्गी हो रहे हैं। अब इनका इस दौरान जब ये इस वृषभ राशि में होंगे, कई ग्रहों के साथ युति भी होगी और ये जो प्रभाव है ये कैसे होंगे, तेरह जनवरी से किस तरह के प्रभाव देखने को मिलेंगे। और देखिए जो आपको शुभ प्रभाव की श्रेणी का समय जो रहेगा ना, वो ये मध्य माह के बाद से ही शुरू होगा, क्योंकि कई बड़े परिवर्तन इस दौरान देखने को मिलेंगे। जैसे मंगल बदल जाएगा, मंगल मार्गी हो जाएंगे तेरह को, उसके बाद चौदह की रात्रि में सूर्य का गोचर होगा, उसके बाद सत्रह को शनि का होगा। इस तरह से अब एक एक करके जो स्थितियां हैं वो परिवर्तित होनी शुरू हो जाएंगी। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो कुंभ राशि की अगर बात करें, कुंभ राशि के लिए मंगल उनके तीसरे भाव के स्वामी हैं और दसवें भाव के स्वामी हैं। तीसरा भाव जो होता है ये पराक्रम का और साहस का ही होता है और दसवां भाव होता है हमारे कर्म का भाव।
अब ये जो गोचर होगा ये आपके चौथे भाव में होगा। चौथा भाव माता का है, गृहस्थ जीवन का है, भूमि का, संपत्ति का है और वाहन का भाव है, जहाँ अब मंगल मार्गी होने वाले हैं। यानी मंगल अब सीधी चाल चलेंगे, सीधी चाल चलेंगे तो बहुत मजबूत स्थिति में भी रहेंगे। अब चौथे भाव में जो मंगल का ये मार्गी होना है ये बहुत अच्छा है कुंभ राशि के जातकों के लिए, क्योंकि ऐसे में इस क्षेत्र से जुड़ी जो भी समस्याएं हैं, इन चीजों से जुड़ी हुई, उनका हल बहुत आसानी से निकल पाएगा, बहुत आसानी से संभव हो पाएगा। अगर इस दौरान आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या फिर अपने किसी पुराने वाहन को बदलने की योजना बना रहे हैं, यानी पुराना वाहन है आपके पास, पुरानी गाड़ी है, उसको आपको बेचना है और उसके बाद आपको नई गाड़ी खरीदनी है, तो ये समय बहुत अनुकूल रहेगा आपके लिए। पुराने वाहन की अच्छी कीमत आपको मिल जाएगी और आप नए वाहन को खरीदार करने की तरफ भी आगे बढ़ पाएंगे। तो इन्वेस्टमेंट के लिए भी मंगल का मार्गी होना आपके लिए बेहद शुभ रिजल्ट लेकर आया है। यहां तक कि आपका जो माता का, ये माता का भाव होता है चौथा भाव, आपके माता का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। अगर उनको स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें चल रही थी तो उनका स्वास्थ्य बेहतर होगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि मंगल का जो प्रभाव है वो कहीं ना कहीं देखने को मिलता है, तो इस दौरान अपने माता का जो, आपकी जो माता का स्वभाव है वो थोड़ा उग्र जरूर हो जाएगा मंगल की वजह से। तो बस उनके स्वभाव की वजह से थोड़ा सा आपको भी नियंत्रण रखना होगा। सातवें भाव पर मंगल की चतुर्थ दृष्टि होगी। सातवां भाव जीवन साथी का भाव है, आपकी साझेदारी का भाव है, लेकिन यहाँ जो मंगल की चतुर्थ दृष्टि है ये आपके बंधन को मजबूत करेगी, आपके दाम्पत्य जीवन का जो बंधन है ना उसको बहुत मजबूत करेगी। इसके अलावा ग्यारहवें और दसवें भाव पर भी मंगल की दृष्टि रहेगी। ग्यारहवां भाव लाभ का है, दसवां भाव कर्म का है। तो मंगल क्या करेंगे, आपकी जिम्मेदारियों को बढ़ा सकते हैं, यानी आपके ऊपर जो पहले से जिम्मेदारियां चल रही थी उससे ज्यादा जिम्मेदारी आ जाए, घर परिवार की जिम्मेदारी आ जाए और कहीं ना कहीं घर परिवार में कोई अगर शादी विवाह होने वाला हो तो उसकी जिम्मेदारी आ जाए। तो आपकी जिम्मेदारियां को बढ़ाएंगे तो सही, लेकिन साथ में अच्छे अवसर भी मंगल आपको देंगे। आपको अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा प्रोत्साहन देखने को मिलेगा। मंगल वृषभ राशि में मार्गी होकर आपके अंदर एक ऐसा जज्बा रखेंगे कि आप अपने काम के प्रति समर्पित रहेंगे, यानी आपके मन में आलस नहीं आएगा, आप अपने काम को छोड़ेंगे नहीं। आपके मन में ये रहेगा पहले आपको अपना काम कंप्लीट करना है, बाद में आपको और किसी चीज पर ध्यान देना है। तो पूर्ण रूप से समर्पित अपने कर्म के लिए आप रहेंगे, जिससे आप अपने टारगेट को समय पर पूरा करने में सक्षम होंगे। और जब आप अपने हर एक कार्य को समय से पूरा करेंगे तो अपनी इच्छाओं को भी पूरा कर पाएंगे। तो आप ये भी कह सकते हैं कि अपनी, आपकी इच्छाओं के पूरा होने का समय भी ये है।
तो बहुत ज़्यादा उत्तम रिज़ल्ट मंगल आपके लिए देंगे। मंगल का ग्यारहवें भाव पर जो दृष्टि है, ये तो लाभ दिलाएगा आपको। चाहे आप फिर नौकरी करते हो, बिज़नेस करते हो, दुकानदारी करते हो, कोई भी आप काम करते हैं, अपना खुद का कोई कार्य आप करते हैं, तो लाभ की प्राप्ति आपको देखने को मिलेगी, आपकी होकर रहेगी। दसवें भाव पर दृष्टि है, दसवें भाव के ये स्वामी भी हैं। ये आपका कर्म का भाव है, कार्य क्षेत्र का भाव है। यहाँ इनकी दृष्टि उन लोगों के लिए बहुत लाभकारी होगी जो ज़मीन से जुड़े कार्य करते हैं, ठेकेदारी का कार्य करते हैं, बिल्डर हैं आप एक, ज़मीन की खरीद फरोख्त खरीद फरोख्त का काम करते हैं, आप प्रॉपर्टी डीलर हैं, या फिर आप लोहे से जुड़ा कार्य करते हैं, खनिज से जुड़ा हुआ कार्य करते हैं, जो ज़मीन से निकलने वाली चीज़ें होती है ना, उनका आप कार्य करते हैं, तो ये समय उनके लिए बहुत उत्तम रहेगा, आपकी इच्छाओं को पूर्ण करने वाला रहेगा। साथ में आपके भाई बहनों के लिए जो चीज़ें तो बढ़िया रहेंगी, बस कोई भी अगर ऐसी चीज़ होती है कि उनका स्वभाव थोड़ा उग्र हो जाता है, तो ऐसे में आपको थोड़ा धैर्य रखना होगा। धैर्य के साथ आप आगे बढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं मंगल क्रोध की अवस्था को ज़्यादा जागृत कर देता है, क्रोध को ज़्यादा बढ़ा देता है, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है। आगे आने वाले समय में अब सूर्य का भी राशि परिवर्तन है, शनि का भी राशि परिवर्तन है, और ये सभी ग्रह क्या है, बहुत अधिक एनर्जी देने वाले हैं। तो इन सबका प्रभाव कुंभ राशि के लोगों के लिए इस महीने से ही शुभ रिज़ल्ट देने वाला होगा। अब उपाय की बात कर लेते हैं, तो आपको क्या करना है, अपनी माता को गुड़ की मिठाई उपहार के स्वरूप देनी है, तो ये आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।